मॉर्निंग एंड जय हिंद बच्चों। बच्चों मैं अजय कुमार वाराणसी उत्तर प्रदेश से आपके अपने चैनल Nav Shikshan पे स्वागत करता हूँ। बच्चों उम्मीद है आपने व्हाट्सएप ग्रुप मेरा ज्वाइन कर लिया होगा। जिन बच्चों ने नहीं ज्वाइन किया है वो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसके ज़रिए आप पूरी फ्री तैयारी मेरे चैनल के ज़रिए कर सकते हैं बच्चों, ठीक है। अब आपको पता है कि नवोदय विद्यालय प्रवेश परीक्षा आपकी 29 अप्रैल को है, उसके लिए मैं मॉडल पेपर बता रहा हूँ। साथ ही जो विद्याज्ञान परीक्षा है उसके उनकी उस परीक्षा के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चंस हैं, और जो अटल आवासीय विद्यालय खुलने जा रहे हैं उत्तर प्रदेश में उसके लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो है, क्योंकि उस पर सेम पैटर्न पे प्रश्न आने वाले हैं। तो बच्चों आज के आइए वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। 4.4% निम्नलिखित में से किसके समतुल्य है, ये आपके सामने क्वेश्चन है। Means 4.4% is equivalent to which of the following options. और चार ऑप्शंस आपके सामने आपको दिख रहे हैं। तो देखिए मैंने कई वीडियोस में बताया हुआ है कि परसेंटेज का मतलब होता है बच्चों 1/100, ठीक है। तो यहाँ हमें कुछ नहीं करना है, 4.4 को लिखना है, ठीक है। परसेंटेज की देखिए जब भी कोई चीज़ साथ में दिया हो इसका मतलब होता है गुणा, तो ये इसके साथ गुणा हो रहा है, ठीक है। तो गुणा 1/100, ये कितना आ गया 4.4 बटे सौ। अब देखिए भाई अगर इसी पे हो गया है तो मतलब आंसर आ जाएगा हमारा। ये ऑप्शन नंबर बी में बच्चों दिख रहा है, देखिए 4.4 बाई 100। अब ध्यान दीजिएगा कभी-कभी ऑप्शंस भिन्न में ना रहकर यानी कि फ्रैक्शन में ना रहकर डेसिमल होंगे, तब आप क्या करते हैं, ठीक है। तो इसके आगे का मैं, मैं बता देता हूँ क्योंकि प्रश्न बदल के कैसे भी आ सकते हैं। तो यहाँ हमेशा ध्यान दीजिएगा कि नीचे वाली संख्या हमेशा ऊपर वाली संख्या को भाग देती है। अब मैं ये तो नहीं कहूँगा अब आप एक्चुअल में इसको भाग दीजिए, इसका एक शॉर्टकट तरीका है वो मैं बताने जा रहा हूँ कैसे आपको करना है। आप संख्या को लिख लीजिए, ठीक है। अब नीचे देखिए जितना जीरो, कितने जीरो हैं, दो जीरो हैं, दशमलव उतने स्थान खसक के इस तरफ को जाएगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो दशमलव यहाँ था तो दो स्थान हमें खसकाना है, तो एक और दूसरी तो संख्या है नहीं, जब दूसरी संख्या ना रहे तो उसके बदले में आप क्या देंगे, जीरो दे देंगे। अब देखिए एक और दो, अब यहाँ हम दशमलव लगा सकते हैं, तो ये ऑप्शन में इस तरह से आपका 0.044 भी हो सकता था। अब ये जो परीक्षा संस्था करा रही है उसके ऊपर है कि वो किस तरह से आपको ऑप्शंस दे रहे हैं, लेकिन जो उनका कॉन्सेप्ट था ये, ये जानना चाह रहे थे कि बच्चे को परसेंटेज का प्रतिशत का कॉन्सेप्ट पता है कि नहीं। अगर वही डेसिमल का कॉन्सेप्ट देखना चाहेगा तो ये वाला ऑप्शन आपको मिल सकता है, क्योंकि आप में दशमलव है, डेसिमल है, तो इस तरह के प्रश्न आ सकते हैं। तो आपके देखिए दो तरह के प्रश्न यहाँ तैयार हो गए। अब क्वेश्चन नंबर देखिए दूसरा दिख रहा है, 24 घंटों में कितने सेकंड होते हैं। ध्यान दीजिएगा 24 में कितने सेकंड होंगे। तो इसका देखिए तरीका मैं निकालने बता देता हूँ आपको दूसरे क्वेश्चन का। अब आपको पता है कि एक घंटा, एक घंटा बराबर वन आवर बराबर कितना होता है, 60 मिनट होता है, आपको पता है, ठीक है, 60 मिनट। और 60 मिनट में 60 मिनट, एक मिनट में, एक मिनट में कितने सेकंड होते हैं, 60 सेकंड होते हैं।
ठीक है, तो अब हमें क्या करना है, जो सवाल पूछ रहा है 24 घंटे में कितने सेकंड होते हैं। ठीक है, पहले एक घंटे में तो निकालने कितने सेकंड होते हैं। ठीक है, तब ये आपको पता चल गया कि 60 मिनट होते हैं। अब मिनट की जो है संख्या वैल्यू है यहाँ डाल देते हैं, तो एक घंटे में कितना हो गया, 60 गुने 60 सेकंड हो गया। ठीक है, 60 गुणे 60 सेकंड। अब सवाल पूछ रहा है कि 24 घंटे में, 24 घंटा या आवर में, या आवर में कितने सेकंड। ठीक है, तो हमें क्या करना है, जैसे हम बोलते हैं ना कि एक पेंसिल का दाम 5 रुपये है तो बताओ 6 पेंसिल का कितना होगा, तो ले जाके गुणा कर देते हैं। वैसे ही हमें क्या करना है, 24 गुणे 60 गुणे 60, 60 गुणे 60। अब ये कितना आएगा देखिए, ट्वेंटी फोर इंटू ये सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स हंड्रेड। बस 24 को हमें 36 से गुणा कर देना है, तो हम गुणा करेंगे तो ये आएगा आपका छियासी हज़ार चार सौ सेकेंड, मतलब eighty six thousand four hundred second. तो ये आपका किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर सी में है। तो आपको पता चला, बस ये गुणा करेंगे तो ये आपका ये उत्तर बच्चों आ जाएगा। ठीक है, तो उम्मीद है ये भी प्रश्न आपको समझ में आ गया होगा। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अब ये देखिए, ये है आपका सिंप्लीफिकेशन। अब देखिए आपके सामने ये प्रश्न है, तो यहाँ पर देखिए भाग इन्वॉल्व हो रहा है। तो सबसे पहले देखिए हम जो ब्रैकेट में चीज़ें हैं उसको हल करेंगे, फिर ये ब्रैकेट खोल के जो भी संख्या आएगी उसको हम क्या करेंगे, गुणा कर देंगे। ठीक है, तो हमें करना क्या है कि यहीं पे पहले हम ये जोड़ वाले को कर लेते हैं, तुरंत हो जाएगा। पाँच लिया हमने, तीन और चार, इसको एक को जोड़ लिया, कितना हो गया चार बटे पाँच माइनस तीन बटा दस, ये ब्रैकेट में आ गया। आपको ये पता होगा, इसको लौसा लेंगे तो पाँच ही आएगा, फिर संख्याओं को ऊपर को जोड़ लेंगे, फिर गुणा का चिन्ह, फिर ये देखिए ब्रैकेट में है ये छत्तीस बटे पैंतालीस। अब हम इसका व्युत्क्रम कर देंगे, ठीक है, यानी कि रेसिप्रोकल ले लेंगे। तो जब भी भाग हो इसको हमें गुणा में बदलना होता है तो गुणा में बदल देंगे और इसको पलट देंगे। सोलह बटे पाँच है तो कितना कर देंगे, पाँच बटा सोलह। अब हमेशा ध्यान रखिएगा नीचे की संख्या ऊपर की किसी भी संख्या को काट सकती है। ठीक है, तो हम इसको पढ़ते हैं, फोर का ही टेबल पढ़ लेते हैं, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स। अब नाइन से काट दें, नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, ठीक है, फिर फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव, बचा क्या one by four, one by four. अब हम लोग सिस्टमेटिक एकदम चलेंगे बच्चों तो टाइम वैसा लगेगा स्टेप वाइज, तो मैं यहाँ समझाते चल रहा हूँ कैसे शॉर्टकट तरीके से आप जल्दी कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, लसा ले लेंगे, तो एलसीएम लेंगे तो फाइव और टेन का एलसीएम कितना आएगा, टेन आएगा, तो फाइव टू ज़ा टेन, ये आ गया एट, ठीक है, माइनस थ्री, ठीक है, तो ये कितना आ गया ये वाला पार्ट, फाइव बाई टेन, पाँच बटे दस। पाँच बटे दस देखिए इसको काट सकता है, फाइव, नी, ऊपर की संख्या हमेशा नीचे संख्या को काट सकती है या भाग दे सकती है नीचे वाली संख्या। अब क्योंकि यही कट रहा है तो फाइव से ही काट दें, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, वन बाई टू। अब देखिए इस, इसका आंसर आ गया वन बाई टू और इस वाले का आंसर आ गया वन बाई फोर। ठीक है, अब ऊपर की संख्या को ऊपर से गुणा कर दीजिए वन और नीचे की संख्या को नीचे से गुणा कर दीजिए फोर टू ज़ा एट, तो वन बाई एट देखिए आपका आ गया आंसर। तो ये किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर ए में है। तो आपको पता चला इस तरह के सवाल को आपको कैसे करना चाहिए था। बच्चों देखिए जैसे जो बेसिक फॉर्मूला है इसमें आपको पता है बॉडमास रूल लगता है, B O D M A S, मतलब ब्रैकेट ऑफ डिवीजन, डिवीजन मतलब भाग, ठीक है, मल्टीपल एम से मल्टीप्लिकेशन, ए से एडिशन, एस से सब्ट्रैक्शन। तो सबसे पहले हमें भाग, गुणा, जोड़, घटाना। अब ये देखिए ब्रैकेट में क्या था, यहाँ पे जोड़ है, यहाँ घटाना था, तो मैंने इसलिए पहले यहाँ पे नियम के हिसाब से पहले जोड़ किया। हिंदी वाले बच्चों के लिए भागु जोग, हिंदी वाले बच्चों के लिए भागु जोग, ठीक है। इससे क्या हुआ आपका, भा से भाग, गु से गुणा, जो से जोड़, घ से घटाना। तो सेम चीज़ है, आप हिंदी में याद कर लो या आप इंग्लिश में बॉडमास रूल याद कर लो। अभी आप देखिए जिन भी स्कूलों की तैयारी कर रहे हैं उसमें अब आपको आगे चल के इंग्लिश की ही किताबें पूरी पढ़नी है, तो आप अभी से इंग्लिश वर्जन पे भी ध्यान दीजिए बच्चों। क्वेश्चन फोर आपके सामने है, स्टार के किस मान के लिए संख्या 56 स्टार 891 11 से पूर्णतया विभाजित होगी। For what value of star the number 56 star 891 will be completely divisible by 11। बच्चों देखिए इस तरह के सवाल, विभाज्यता का नियम मैंने, डिविजिबिलिटी का रूल मैंने कई वीडियोस में बताया हुआ है। ये आपका 11 से भाग के लिए इसके जो ऑड प्लेसेस हैं, ठीक है, और इवन प्लेसेस को अगर हम घटाते हैं उनके सम को, तो 11 से या तो भाग हो जाना चाहिए या तो जीरो आना चाहिए, तभी वो होगा। मतलब कि जो सम स्थानों पे जो संख्या है, अब देखिए यहाँ मैं समझा दे रहा हूँ, ये देखिए यहाँ पे नंबरिंग कर देता हूँ one two three four five six, किधर से भी आप नंबरिंग कर सकते हैं। अभी सम स्थानों पे संख्याएं हैं तो उनको हम जोड़ लेते हैं, ठीक है। तो सम स्थान पे देखिए सबसे पहले दो को ले ले नौ, फिर आया चार, तो ये हमें नहीं पता, इसको मान लीजिए हमने स्टार ही लेके चलता हूँ, और प्लस पाँच, इसका जो जोड़ आएगा और विषम स्थानों का जोड़, विषम स्थान पे कौन कौन सी संख्या है, देखिए एक है प्लस आठ है प्लस छः है, ठीक है। ये देखिए विषम स्थान पे है, छः था, ये आठ था और ये एक है। इसको हम घटाएं, या तो जीरो आए या तो ऐसी संख्या है जो कि ग्यारह से भाग हो जाए, तो हम जीरो मान के चल रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। अब देखिए नौ और पाँच कितना हो गया, चौदह, चौदह प्लस स्टार, ठीक है, घटाने के चिन्ह कर लें, ब्रैकेट अब मैं खोल दिया हूँ, छः, ये आपका हो गया नौ, नौ और छः पंद्रह बराबर जीरो। अब आप बताइए, यहाँ सोचिए कि अगर चौदह में से पंद्रह घटाएंगे, ठीक है, या ऐसी कौन सी संख्या हम चौदह में जोड़ेंगे कि वो जीरो आ जाएगा पंद्रह पे घटाने पे। साफ से आपको पता है कि अगर ये पंद्रह को पंद्रह से हम घटाएंगे तभी तो जीरो आएगा। साफ साफ दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? इसका मतलब हमें चौदह में कितना जोड़ना है, मतलब चौदह में कितना जोड़ना है, चौदह में हमें एक जोड़ना है। अब इसको दूसरे तरीके से समझ लीजिए कि अब तो ये हमें पता चल गया यहाँ एक आएगा, और दूसरा तरीका ये है कि आप इसको घटा दीजिए, चौदह में से पंद्रह घटाएं, क्योंकि पंद्रह की मान ज़्यादा है तो क्या हो जाएगा, स्टार माइनस वन बराबर जीरो, ठीक है। और ये मैंने नियम बताया हुआ है कि जब भी बराबर के दूसरी तरफ संख्या जाती है तो उसका जो साइन है बदल जाता है, यहाँ माइनस है तो प्लस हो जाएगा, प्लस है तो माइनस हो जाएगा। स्टार या एक्स कुछ भी आप मान सकते हैं, एक्स बराबर वन को माइनस वन को उधर ले जाएंगे तो कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा। तो देखिए इस सवाल को मैंने दो तरीके से आपको हल करके बताया कि इस तरह से भी आप मतलब एक तो यहाँ डायरेक्ट जोड़ के भी सोच सकते हैं और इस तरीके से भी इसको हल करके आप उत्तर को निकाल सकते हैं। तो आंसर हमारा कितना आ गया, आपका वन आया। तो ऑप्शन नंबर सी इसलिए बच्चों इसका सही है। तो क्लियर है कि ये भी प्रश्न आपको समझ में आ गया होगा। अगर बच्चों इस तरह के वीडियोस अगर आपको चाहिए हो तो कमेंट सेक्शन में आप येस ज़रूर लिखिएगा, ताकि मैं आपके लिए इस तरह के वीडियोस बना सकूं। Thank you, thank you.